साल के अंतिम दिन जो है तमाम मंत्रियों के बिहार सरकार की संपत्ति का ब्यौरा वेबसाइट पर जारी किया गया, जिसमें सबसे अधिक संपत्ति जो है दो मंत्रियों के, करीबन 28 मंत्रियों के निकले हैं, जिसमें nitish kumar को छोड़कर सभी अमीर हैं। ऐसे में तेज प्रताप यादव और तेजस्वी यादव भी उस लिस्ट में शामिल हैं। हमारे साथ बातचीत करने के लिए पूर्व मंत्री आलोक रंजन जी हैं, जो भाजपा कोटे से हैं, वरिष्ठ नेता हैं। सर, कैसे देखते हैं भाज महागठबंधन की सरकार में सभी मंत्री अमीर हैं, कैसे देखते हैं जिसमें तेज प्रताप यादव, तेजस्वी यादव भी शामिल हैं?
तेज प्रताप यादव और तेजस्वी यादव जी पर तो आप देख जान रहे हैं, पूरा लालू परिवार पर जो आप जान रहे हैं कि ईडी और सीबीआई की कार्रवाई इसी के लिए चल रहा है। लालू जी आज सजा याफ्ता हैं, तो इसी घोटाला और इसी दो नंबर के पैसा के कारण आज वो सजा याफ्ता हैं। अभी तो बेल पर है ना वो, और अभी फिर लैंड फॉर जॉब वाला मामला में जो है सो वो सबसे जो लिए हैं वो भी आप जानते हैं। तो इसमें ये पूछने की क्या बात है कि ये लोग अमीर हैं। अमीर ही नहीं है, पूरे बिहार को, राज्य को बेच करके जितना था सब ये लोग जमा कर लिए। ये तो आप सिर्फ जो वेबसाइट पर देखें ये तो दिखाने वाला पैसा है, इनका जो पैसा है वो तो पूरा सब जानती है ना जी कैसे घोटाला में फंसे, कैसे जेल गए और जेल काटे हैं, अभी बीमारी के नाम पर जो है सो बाहर निकल करके बैठे हुए हैं। तो इसमें कौन नई बात हो गई?
क्या कहेंगे nitish kumar जो है इंडिया गठबंधन के संयोजक बनाए जा रहे हैं, ये खबरें सुर्खियों में आ चुकी है और आज जो है कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे उनसे बातचीत करेंगे, क्योंकि जो नाराजगी थी उस उसमें तो दिख गई जदयू के अंदर खाने में ही, और अब जो है उन्हें संयोजक बनाया जा रहा है। तो क्या लगता है ये प्रेशर Politics है क्या nitish kumar का?
नहीं, देखिए, nitish kumar जी का जो भी अपमान करना था वो तो इंडिया अलायंस के लोग कर चुके हैं।
हम्म हम्म
लगातार उनको चार बार से वो जब भी जिस बैठक में गए हैं सब में वो गुस्सा करके ही वहां से निकल करके छटपटा करके भागे हैं।
हम्म
तो अब उनको से कोई बात करके क्या करेगा? इसी तरह से इंडिया अलायंस के लोग अपना किसी तरह, ये देखिए उनका Entertainment चल रहा है इंडिया अलायंस का, ये लगातार इसी तरह अभी घिसते खींचते खींचते कांग्रेस पार्टी चले जाएगी, चुनाव तक चली जाएगी, लेकर के कभी उसको बात करेगी कभी उससे बात करेगी, और उस सबसे कुछ नहीं होने वाला। कोई किसी को संयोजक बना देंगे उससे कुछ इस देश में होने वाला नहीं है। नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में एनडीए इस बार 400 पार करेगी।
एक अंतिम सवाल, जिस तरीके से राजद के विधायक इन दिनों बड़ी सुर्खियों में हैं, विवादित बयान दे रहे हैं, मंदिर और मंदिर के और मंदिर और विद्यालय की बात कर रहे हैं और बड़े पोस्टर लगाकर उन्होंने विवाद शुरू कर दिया राम मंदिर को लेकर। एक तरफ आप लोग भव्य तैयारी में हैं, 22 जनवरी को जो है वहाँ प्राण, प्राण प्रतिष्ठा हो रहा है, और दूसरी ओर बिहार की बात करें राजधानी में तो इस तरह के पोस्टर लगाकर वो क्या साबित करना चाहते हैं, आखिर वजह क्या है इसके पीछे?
देखिए, पूरे देश के लोग भव्य राम मंदिर जो बन रहा है उससे सभी लोग उत्साहित हैं, सभी लोग आनंदित हैं। 22 जनवरी के बाद पूरा देश राममय हो जाएगा। सब लोगों को लग रहा है कि साढ़े चार सौ साल के तपस्या के बाद भगवान प्रभु राम हम हम लोगों के अपने मंदिर में, अपने भवन में आएंगे और इससे पूरा देश उत्साहित है। दूसरी तरफ ये जो इंडिया अलायंस के लोग हैं, ये तो बराबर आप देखते हैं, ये कोई नई बात, ये कोई विधायक बोला, इससे पहले माँ दुर्गा पर बोला, लगातार बोल रहा है। हमको तो लगता है कि या तो इसका इसका कहीं तो इसका दिमाग तो नहीं खराब हो गया है, इसीलिए इस प्रकार का भाषा बोल रहा है, और नहीं तो दूसरे तरफ इंडिया अलायंस का ये कहीं सोची समझी समझी रणनीति है उसका कि वो इसी प्रकार से आप देख रहे हैं कि इंडिया अलायंस के लोग इससे पहले भी सनातन पर बहुत बोल चुके हैं, सनातन के विरुद्ध में बोल चुके हैं, कई घट घटक दल इसके बोल चुके हैं। ये लोग एक विशेष धर्म के लोगों को खुश करने के लिए इस प्रकार का बयान देते हैं, लेकिन ये सब जनता देख रही है। आने वाले समय में 2024 में इनको पता लगा चल जाएगा।
अंतिम सवाल एक सर, कांग्रेस के राहुल गांधी जो हैं वो न्याय यात्रा की शुरुआत कर रहे हैं चौदह के बाद, यानी मकर संक्रांति के बाद इसकी शुरुआत, पहले भारत जोड़ो यात्रा फिर न्याय यात्रा, क्या लगता है इससे लोकसभा चुनाव में असर पड़ेगा आप लोगों पर?
वो अपने में न्याय खोज रहे हैं। राहुल गांधी जी जो है देश में क्या, देश में तो पूरा न्याय ही न्याय है। राम जब ये आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में पूरा देश जो है सो आगे बढ़ रहा है, एकजुट होकर के पूरे भारत आगे बढ़ रहा है। तो ये लोग हो सकता है कि अपने पार्टी में या अपने गठबंधन में कोई न्याय खोज रहे होंगे, इसीलिए न्याय कि हो सकता है या तो अपना न्याय खोज रहे होंगे, काहे कि बहुत घोटाला में अभी तो आप देख रहे हैं कि उनका जो है सो उनके बहन का भी नाम आ गया, उनके दामाद तो उनके तो बहनोई थे ही, तो हो सकता है कि कोई न्याय खोज रहे होंगे कहीं पर, चूँकि घोटाला बहुत किए हैं तो न्याय खोज रहे होंगे।
किसका न्याय करने निकल रहे हैं आखिर? तो देखिए, हमारे साथ बातचीत करने के लिए आलोक रंजन जी थे जो बिहार सरकार के पूर्व मंत्री रह चुके हैं। उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि वो अपने लिए न्याय यात्रा निकाल रहे हैं, जनता की न्याय कर सकते हैं, ये कैसे हो सकता है? वो खुद घोटाले में फंसे हैं, इसलिए न्याय करने के लिए निकल रहे हैं। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए आप बने रहें live India Har Pal के लिए।